कोरोना से मुक्ति के लिए रायपूर के सबसे प्रतिस्टित दूदाधारी मठ में हनुमान स्वालिसा की सवालाख पाठ किये चुआ रहे हैं मठ के मठाधीश रामसुंदर दास ने आम लोगों से भी हनुमान स्वालिसा का ग्यारा बार पाठ करनी की अपील की है रोडी कहा है कि हनुमान स्वालिसा में कहा गया है कि नाशे रोग हरे सब पीरा जपत निरंतर हडुमत बीरा तो निश्चत रोप से उसका प्रतिफल हमें मिलेगा चत्तिसगर के साथ ही पूरे दुनिया को कोरोना से जल्द ही मुक्ति मिलेगे हमारे साथ दुद्दवारिमत के मठा दीस महन जी मौझूद है उनसे ही इस पार्ट के बारे में डिटेल से जानते हैं कि किस तरह से यह आयोजन होगा और आपको क्या लगता है कि इस से इस पार्ट की माध्यम से के कोरोना को दूर किया जा सकते है निश्चित्र से रायपूर 36 राजधाई रायपूर नगर है इस रायपूर नगर में विगत बारह वर्सों से राम नौमी के पावन उसर पर शवा करोड हनमान चालिसा का पार्ट करने का कारकम चर रहा है और इसमें पंडित वीजय महताजी प्रमकुरूप सूपस्तित होते थे उनके सानिद्धे में यहां कारकम रायपूर नगर के बिभिन इस्थानों प्रत्तेक्वा सायवजित होते रहा तो अभी सारदी नवरात तरह चर रहा है आज उसका दूती दिवस है इस दिन हम सब ने यहताई किया है कि रायपूर नगर में अब पूरे 36 गड़ में इस आरजन को किया जाए और चोंकि सासन प्रसासन कर नियाम का पलन करते हुए किसी एक जगा पर इस कारकम का हम नहीं कर पा रहे हैं तिसने हमने आगरा किया है कि जो जहां है अपने घर में अपने कालोनी में किसी गार्डन में या फिर चौक चौरा हैं जहां भी बैट करके नियम का पलन करते हुए इस हन्मान चारी साग पाट को करें तो निश्ची तरुप से इससे यह जो वैस्विक महामारी है उससे छुटकारा मिलेगी क्योंकि हन्मान चारी सामें ही कहा गया है कि नासय रोग हरै सब पीरा जपत नीरंतर हनुबत वीरा तो हन्मान चारी सामें कहा गया है तो निश्ची तरुप से उसका प्रतिफल हम सब को मिलेगा और हमारा रायपूर नगर हमारे श्टीजगर हमार भारत वर्ष और पुरब प्रत्यिक्वत्ती को ऊकल्ट डिया होगा कि कितना ग्लाइबाद है और पर हम आई सब शुकर दें हैर और देच Ratag आज नवरात्री का दूसरा दिन है और आज सवा लग हनुमान चालिसा का पाट किया जाएगा और ऐसे भी कयास लगाए जा रहे हैं कि से कोरोना संक्रमर का खत्रा जो है वो थोड़ा कम होगा हलाकि आपको बता दो कि राजधानी राइपूर में कोरोना संक्रमर का जो सब्सक्राइब के साथ सुप्रिया पंडे स्वाराज एक्स्प्रेस राइपूर तो बुलिटन में इतने हैं आप देखते हैं